स्वस्भाला ओरियो खतम है पचास ओरियो खतम है साथ ओरियो खतम है और यह तो कान वाला कहा चला गया? बीस ओरियो भी खतम है हाँ भॉजी अब बोली यह त्ट्s क्या चाहिए आपको? मुझे एक ओरियो बिस्कुट देदो औरी रो में कौन सा फ्लेवर दूँ कौन कौन से हैं दिखा दो ये देखो ये है करेला फ्लेवर औरी रो ये जब से मेरी दुकान पर आया है न बहुत बिख रहे हैं ये तो नॉर्मल वाले से भी बहुत कड़वा होगा कड़वा? ये समझ लो आपने जितनी भी आज तक कड़वी चीज खाई होंगी न वो इसके आगे मीठी लगेंगे कड़वे की वज़े से ये तो ये बिख रहे हैं कड़वे की वज़े से? हाँ इसे खाने का लोग चैलेंज करते हैं ले जाओ, आप भी चैलेंज कर ले न अरे नहीं, मुझे कोई और दिखाओ अच्छा तो फिर ये देखो लाल मिच ओरी रो इसे सब सबजी में भी डालते हैं जैसे कभी-कभी गहर में मेच खतम हो जाती है तो लोग इसे ही सबजी में डाल लेते हैं अरे नहीं, ये तो बिल्कुल भी निच चाहिए कोई और दिखाओ तो फिर ये वाला देखो बैंगन ओरी रो अरे ये क्या दिखा रहे हो अरे भाई साव, ये फ्लेवर तो सबसे जादा बिखता है जादा बिखता है तो रहने दो मुझे वो दिखाओ, जो किसी ने ना खरीदा हो नहीं खरीदा हो यानि एक्सपार डेट का दूँ वो ही कोई नहीं खरीदता अरे नहीं, मेरा मतलब है जो यूनिक हो या बड़ा हो अच्छा, बड़ा चाहिए आपको तो ऐसा बोलो ना 200 रुपेका चलेगा पहले दिखाओ, कितना बड़ा है ये देखो इसमें एक ही बड़ा बिस्कुट निकलेगा क्या? एक ही? हाँ, क्यूंकि बिस्कुटी इतना बड़ा है पूरे पैकेट में एक ही आपाएगा अच्छा हाँ, ये वाला बहुत कम बिखता है बिखता तो है ना? हाँ, बिखता तो है ऐसा दो जो आज तक किसी ने ना खरिदा हो अच्छा तो फिर मेरे को आपके लिए स्पेशल और सबसे बड़ा और इरो बनवाना पड़ेगा हाँ कहा रहा गया, एक मिनट से वेट कर रहा हूँ आ गया, अपने सामने देख अभी मैं चलाई जाता मुझे वेट करना पसंद नहीं है अरे, तुझे कुछ हैरानी नहीं होगी क्या हैरानी? हैरानी क्यूं होगी मुझे? ये बिस्कुट नहीं दिखरा क्या, तुझे? हाँ, दिखरा है ये तुझे बढ़ा नहीं दखता क्या? अगर तू से बढ़ा कह रहा है तो मेरे ओरी रोको क्या बोलेगा? अच्छा, तू भी लाया क्या? हाँ दिखा फिर कहा है? ये रहा यह क्या है चादर? अरे चादर के नीचे क्या हुआ? अरे तु यह कहा से लाया है? दुकान वाले न तो मुझसे बोला था मैं आपको सबसे बड़ा बिस्कुट दे रहा हूँ अच्छा? तुसने तो मुझसे भी यही बोला था अच्छा? मुझे लग रहा है वो दुकान वाला सब को बड़ा कहके ही बेच रहा है उस दुकान वाले की इतनी हिम्मत अब ही जाता हूँ उसके पास तु भी इतना बड़ा ही लिए ही हो भाई साब मुझे आपने सबसे बड़ा बिस्कुट दिया था हाँ? क्या हुआ? उससे भी बड़ा आपने मेरे दोस्त को दिया है मैंने कहा था यूनिक देना जो किसी ने ना ख़ईदा हो अरे भाई साब नराज की हो रहे हो? आपके दोस्त को भी यूनिक चाहिए था फिर आप ही बताओ मैं क्या करता तो उसको जो दिया है वो मुझे दे देते वो मेर पास बना हुआ रखा था और मैंने आपका जल्दी की वज़े से छोटाई बनवा दिया ये तुमने बहुत बड़ी गलती करी है इसका हिसाब तो तुम्हें चुका नहीं पड़ेगा अभी कंजूमर कोर्ट में कंप्लेन करता हूँ अरे नहीं रुक जाओ भाई शाओ कंप्लेन मंप्लेन मत करो ऐसा करता हूँ मैं आपके लिए सब सोई यूनिक बनवा देता हूँ ये तो तुमने पहले भी कहा था नहीं इस बार सच कह रहा हूँ इस बार पक्का यूनिक बनवाओ के लोग भी को अनी बन वालिया मतलब धुनिया में ऐसा और इयोगा जैसा में आपको दूगा अच्छा हाँ भई सब्व न बात एतना खुश के वह हो रहा है क्योंकि खुशी की बात ही है अच्छा क्या बात है तुझे कुछ खुस्बू नहीं आ रही गया हाँ आतो रही है लेकिन पता नहीं चला काँ से आ रही है बता किस चीज की है ओरी रो की हाँ बिल्कुल सही पैचा ना लेकिन ओरी रो की खुस्बू मेरे घर तक आ रही है अच्छा, तेरे घर तक आ रही थी? हाँ, लगता है यहाँ कहीं ओरीरो की फैक्टरी खुल गई है फैक्टरी नी खुली, मैं जो ओरीरो लाए हूँना, उसी की खुस्बू आ रही है अरे, तो मेरे घर तक कैसे आ सकती है? क्योंकि मेरा ओरीरो है इतना बड़ा के तेरे घर तक खुस्बू आ रही है अरे, नहीं, ऐसा थोड़ी हो सकता है, मैं नहीं मान सकता तुझे जकीन नहीं हो रहा? नहीं, जराबी नहीं तो जकीन दिला दूँ हाँ, दिला तो फिर अपनी नजर घुमा के देख अरे, यह तो बहुत बड़ा है हाँ, खाया कभी तुने इतना बड़ा ओरीरो खाया? मैंने देखा ही पहली बार है खाने की तो दूर की बात रही हाँ, मुझे इस ओरीरो के दर्सन होगे यही भौत है इसे दिखाने के लिए थेंक्यू कहता हूँ मैं तुझे वेलकम, वेलकम लेकिन कैसे खाएगा तु इसे? कैसे क्या खाऊंगा? जैसे खाते हैं वैसी खाऊंगा इसे जब तक मिल्क में डूर के ना खाओ तो मजा ही नहीं आता यह बात तो तू सही कह रहा है तो फिट डूबोएगा कैसे तू इसे? अरे हाँ यार, यह तो मैंने सोचा ही नहीं अरे तेरा ओरी रो भी तो बड़ा था तूने कैसे मिल्क में डूबोया उसे? मैंने एक बड़ा कटोरा बलतनवाले से बनवाया था फिर उसमें मिल्क भरा, फिट डूबो के खा लिया तो फिर मैं भी एक कटोरा बनवालेता हूँ नई, वो इतना बड़ा नि बना पाएगा मैंने उससे बनवाया था तो कह रहा था बहुत मुश्किल से बनाया अब कभी इतना बड़ा कटोरा नि बनाऊंगा अच्छा, फिर मैं क्या करूँ मेरे पास एक आइडिया है अच्छा लेकिन आइडिया जब ही बताऊंगा, जब तु मुझे भी खिलाएगा बहुत मस्त आइडिया है हाँ चल खाली हो, वैसे भी ये बहुत बड़ा है मैं अके ले तो खानी पाऊंगा ऐसे फिर क्या, दोनों मज़े से खाएंगे क्या बात है, मस्ता आइडिया है मुझे पता नहीं था तेरे पास दिमाग भी है चल फिर देर किस बात की हाँ चल क्या बात है, अब आएगा मज़ा कब डूब होएगा ये क्रेन वाला वोदे एक डूब होरा है क्या बात है मैंने ऐसा नजारा जिंदिगी में पहली बात देखा है मैंने भी तो चल थैंक यू बहल दे मुझे मेरी वज़े से ही तू ये देख पा रहा है औरी रो तो में लाया हूँ लेकिन आइडिया तो मेरा है क्रेन वाले को कॉल करके बोल रस्टी टूटने वाली है वो क्रेन को मोड लेगा नहीं तो ओरी दो मिल्क में डूप जाएगा अगर ये करेन वाला कोल क्यों उठा रहा अगर ये ओरी रो गिर गया ना मैं इस क्रेन वाले को दुनिया से उठा दूँगा अभी उठाले उठाले अभी एक क्रेन वाला गया मैं इस और हीरो को टेस्ट भी नहीं कर पाया अभी एक क्रेन वाला गया अभी पाया तो भाग गया अगर नहीं भी भागता तो भी कौन सा ओर हीरो वापिस आ जाता हाँ अब डूब गया तो डूब गया वैसे मेरे पास एक और आइडिया था क्या ओर हीरो को तोड़ तोड़ के गिलास में डूबो डूबो के खा दे दे ये तूब पहले नहीं बता सकता था अब तू गया दोस्तो लाइक करो शेर करो सब्सक्राइब करो और बेल आइक अंदर वाना बिलकुल भी मत भूला दोस्तो और अगर आपको भी कोई ऐसा आइडिया दे तो उसे छोड़ना मत चाहो तो मुझे बुला लेना